अगर आपकी स्पाइन की पहले surgery हुई हुई है जिसमें कि फिक्सेशन हुआ हुआ है, फिक्सेशन मतलब screw rod या केज लगा के आपकी स्पाइन को फिक्स किया है या फ्यूजन की कोशिश करी है, और अगर वो implant फेल हो गया है तो हमारे पास क्या ऑप्शन है। implant फेल अब दो तीन तरह से हो सकता है, या तो screw टूट गए हो या rod टूट गया हो या फिर जो केज हमने डाला है वो अपनी जगह से हिल गया हो। सबसे कॉमन रीज़न इसका ये है कि अगर फ्यूजन नहीं हुआ होता, मतलब अगर जो हड्डी बनाने की हमने कोशिश करी है पहली surgery में, अगर वो सक्सेसफुल नहीं हुई होती, तब इस तरह का implant फेलियर के चांसेस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो अगर हमें रिपीट surgery करनी है तो आजकल वो भी हम बड़े आराम से कर सकते हैं, क्योंकि हम surgery से पहले ही नया एक्सरे, एमआरआई और थ्री डी टेक्नोलॉजी से ये देख लेते हैं कि पहले वाली surgery में क्या हुआ हुआ है। जैसे अगर पहले वाली surgery में screw टूटा है कोई, तो हम ये देख लेते हैं वो किस डायमीटर का था या कितनी लेंथ का था या किस ट्रैक में गया हुआ था। तो हम अगली surgery से पहले ही देख लेते हैं कि क्या हम वहाँ पे एक नया screw डाल सकते हैं या पुराना टूटा हुआ screw निकालना है या सिर्फ फ्यूजन का अटैम्प्ट करना है या सिर्फ नस खोलनी है या फिर हमें सिर्फ केज की पोजीशन को थोड़ा सा चेंज करना है। इस तरह की हम प्लानिंग surgery से पहले ही कर लेते हैं। तो अगर आपका कभी पहले surgery हुई है जिसमें implant डला है, वो implant टूट गया है या लूज़ हो रहा है, या आपके डॉक्टर ने बोला है आपको कोई नई surgery की ज़रूरत है, पुराना implant निकाल के कोई अलग ही तरह की, तो इस तरह की surgery आजकल बड़े आराम से पॉसिबल है। अगर कोई पुरानी surgery पूरी तरह से फेल हो गई है और हम implant भी नहीं निकाल पा रहे हैं, तब हम कभी-कभी एक नए टेक्निक से या नए अप्रोच से ही surgery करते हैं उस एरिया के थ्रू जो जहाँ से कि पहले surgery ना हुई हो। इसको हम कहते हैं कि जैसे वर्जिन एरिया से जाके हम surgery कर रहे हैं ताकि पुराने वाला कोई भी ऑपरेटिव पार्ट एक्सपोज ना हो इस नई surgery में। इससे रिजल्ट्स होने के अच्छे होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। जैसे अगर कभी कमर में आपकी पीछे की तरफ से surgery हुई है, जिसको हम पोस्टीरियर surgery कहते हैं, और वो फेल हो गई, तो हम आगे से या ऑब्लिक अप्रोच से surgery करते हैं, उस एरिया में जाते ही नहीं है जहाँ से पहले surgery हुई है। इससे फ्यूजन के चांसेस या सक्सेस के चांसेस बढ़ जाते हैं। और इसमें हमारे पास स्पेशल तरह के स्क्रूज़ भी आजकल या इम्प्लांट्स रहते हैं जो कि इस टेक्निक को और सक्सेसफुल बनाते हैं। अगर पहले वाली surgery में आपका screw अपनी जगह से हिल गया है, नर्व को दबा रहा है, तो भी हमारे पास पॉसिबल ऑप्शंस रहते हैं कि जैसे हम नए टेक्निक का एक screw आता है जिसको डबल हेडेड screw कहते हैं, या फिर मोटे थ्रेड वाला screw आता है हम उसको डाल सकते हैं, या नए ट्रैक में डाल सकते हैं, या फिर नई बोन में जैसे इलियक बोन में screw डाल सकते हैं। इस तरह के बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो अगर आपकी पहले वाली surgery फेल भी हुई है तो घबराइए मत। इस दिखाए हुए नंबर पे आप अपना एक्सरे एमआरआई भेजें, जो भी आपके लिए बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन रहेगा हम आपको सजेस्ट करेंगे। Thank you.